हरे कृष्णा, राधे राधे। भक्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे Kishori kripa चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको अपने लड्डू गोपाल जी का और अपना सुबह से लेकर के रात तक का सेवा रूटीन दिखाने वाली हूँ, तो वीडियो को पूरा देखना। तो फ्रेंड्स, सुबह सबसे पहले स्नान करने के बाद और मैं करती हूँ अपने घर की पूजा। और देखिए लड्डू गोपाल और राधा रानी अभी सो रहे हैं, तो इन्हें मैं अभी नहीं जगाऊंगी क्योंकि अभी बजा है सुबह का साढ़े छः। उसके बाद देखिए मैं आ जाती हूँ सीधा किचन में, चाय सब्जी पराठा। तो फ्रेंड्स, बेटे को स्कूल भेजना, हस्बैंड को ऑफिस निकालना, ये सारे काम रहते हैं। और जो सुबह सब्जी बनती है वो मैं अलग थोड़ी निकाल के रख देती हूँ कान्हा जी के लिए। और ये देखिए उन लोगों के जाने के बाद अब मैं अपने ठाकुर जी को बड़े प्रेम से उठाती हूँ, राधा रानी को उठाती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये है ट्यूसडे का ब्लॉग, जिस दिन सावन का सोमवार था ना, उसके अगले दिन की सुबह है ये। तो फ्रेंड्स, सोमवार को राधा रानी बनी थी माता पार्वती और लड्डू गोपाल बने थे भोले बाबा, और कितने सुंदर लग रहे थे। आप लोगों ने बहुत पसंद किया उनका वो वीडियो। तो फ्रेंड्स, हमारी लाडो ने सिर्फ गहने उतारे और वही ड्रेस पहन के वो सो गई थी रात को। और ये देखिए भोले बाबा के वस्त्र रखे हुए हैं, डमरू जम के बजाया हमारे ठाकुर जी ने, बड़ी रौनक आई सच में। तो फ्रेंड्स, क्योंकि लाडो का और ठाकुर जी का होता है श्रृंगार और इनकी सेवा में टाइम ज़्यादा लगता है, इसलिए मैं इनकी बाद में ही सेवा करती हूँ। मंदिर की पूजा मेरे घर में सबसे पहले हो जाती है। तो बस इन्हें लाड़ दुलार के साथ उठाना और जल पिलाना। तो फ्रेंड्स, मैंने बहुत ज़्यादा कुछ नियम नहीं उठाए हुए हैं, मैं बहुत ही सिंपल और सरल तरीके से पूरे दिन इनकी सेवा करती हूँ। तो बस देखिए छोटे वाले लाला हमारे बहुत छोटे हैं, तो मैं ज़्यादातर उन्हें अलग से कटोरी में लेकर के जल पिलाना, दूध पिलाना, इस तरह से सेवा देती हूँ। और देखिए मंदिर में से मैंने बिस्तर समेट दिए हैं, और जो मंदिर में नीचे की तरफ ड्रॉर है ना, बस उसी में मैं इनके, अ, जो है ये बिस्तर रख देती हूँ। तो अब बस इनका कराएंगे हम स्नान। और सबसे पहले हमारी लाडो रानी ने स्नान किया है, वस्त्र पहना दिए। ठाकुर जी के लिए भी देखिए हमने वस्त्र निकाल के रख लिए हैं। तो फ्रेंड्स, ये तैयारियां मैं रात को ही कर देती हूँ, जैसे पूजा के बर्तन रात में साफ़ करके रखना, ठाकुर जी को कौन से वस्त्र पहनने हैं, कौन सी ज्वेलरी पहननी है, ये सब मैं रात में ही निकाल के रख देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमने धूप दीप जला लिया है और श्रृंगार आरती मैं ठाकुर जी की, ठाकुराइन की ज़रूर करती हूँ। और आज हमारी राधा रानी इतनी सुंदर लग रही है ना कि मैं आपको क्या बताऊँ, देखिए कितनी प्यारी लग रही हैं। तो बस सुबह का इनका श्रृंगार हो चुका है और ये है इनका सबसे पहला भोग, जिसमें कि मैंने इनके लिए आम कट कर दिया है और दूध का मैं भोग लगा रही हूँ।
तो फ्रेंड्स, क्योंकि अभी गर्मियाँ हैं ना, तो मैं इन्हें स्नान कराने के बाद में ही भोग लगाती हूँ। और जैसे कि सर्दियाँ आ जाती हैं तो पहले जैसे दूध का भोग लगा दिया, थोड़ी देर उनको बैठे रहने दिया, उसके बाद स्नान कराना, इस तरह की सेवा मौसम के हिसाब से थोड़ी बदलती रहती है। तो बेटे की आती है सुबह साढ़े सात बजे वैन, वो भी टिफ़िन लेके नाश्ता करके स्कूल चला गया है। हस्बैंड भी ऑफिस चले गए और चाय मैंने अपने हस्बैंड के साथ पी ली थी, लेकिन मैं अन्न नहीं खाती हूँ जब तक कि ठाकुर जी को भोग ना लग जाए। तो फ्रेंड्स, मैंने पिछले वीडियो में बोला था कि मैं पूजा से पहले चाय या पानी नहीं लेती हूँ, तो हाँ ये बात बिल्कुल सच है, लेकिन मेरी सुबह की पूजा जल्दी होती है इसलिए। तो घर के मंदिर की पूजा के बाद मैं चाय पानी ले लेती हूँ और उसके बाद ठाकुर जी की सेवा करती हूँ, लेकिन अन्न नहीं खाती हूँ। तो देखिए सब्जी पराठा जो मैंने गोपाल जी के लिए बनाया है प्रसाद रूप में, बाद में इसे मैं ही खा लूँगी। तो फ्रेंड्स, कभी-कभी पता नहीं ठाकुर जी सुबह सुबह ही अपनी सेवा करा लेते हैं। घर में जब तक लोग सो के भी नहीं उठ पाते तब तक ठाकुर जी स्नान कर लेते हैं, श्रृंगार करा लेते हैं। तो जैसे कि मैंने कहा ना कि गोपाल जी की सेवा में हर दिन एक सा नहीं होता है, लेकिन हमें अपने गृहस्थ जीवन को पहले देखना है, ठीक है। लेकिन हमारी पूजा भक्ति की वजह से घर में किसी सदस्य को कष्ट नहीं होना चाहिए। सबकी ज़रूरतें आप पहले पूरी करें, उसके बाद अपने ठाकुर जी की सेवा करें, ठीक है। तो मैं तो फ्रेंड्स ऐसे ही करती हूँ। तो मैंने भोग लगाया था दूध का, उसकी मैं चाय बनाऊँगी और ठाकुर जी के लिए बनाऊँगी मैं लस्सी, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो फ्रेंड्स, दोपहर के समय सिलाई करना, वीडियो की एडिटिंग करना, समय मिल जाए तो थोड़ा बहुत देर लेट भी जाती हूँ। आज मैंने क्या काम किया है ये भी मैं आपको वीडियो में ज़रूर से दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स, ज़्यादातर मैं शाम के समय नाश्ता बनाती हूँ, जैसे पोहा हो गया, पकौड़ी हो गई, लेकिन आज गर्मी भी बहुत ज़्यादा है और काम करके मैं थक भी गई हूँ। आपको मेरे चेहरे से लग भी रहा होगा।
तो फ्रेंड्स बहुत ही।
कम ऐसा होता है कि मैं सो जाऊँ दोपहर में। लेकिन फ्रेंड्स, अब जैसे कि एक के बाद एक त्यौहार आने वाले हैं तो सभी ठाकुर जी को वस्त्र सेवा देनी है, तो वो सब कुछ दिमाग में चलता रहता है, कैसा कपड़ा होना चाहिए, कैसी लेस होनी चाहिए उस पर लगाने के लिए। तो बस यही सब करती रहती हूँ सारा दिन। लेकिन फ्रेंड्स, सच बताऊँ, मुझे बिज़ी रहना बहुत ज़्यादा पसंद है और जो भी सेवा मैंने ले रखी है ना, जैसे वस्त्र सिलना या यूट्यूब पे जैसे वीडियोस बनाना, ये सभी कुछ ठाकुर जी से जुड़ी हुई सेवाएं हैं, तो इनमें मुझे पूरा दिन बड़ा आनंद आता है। तो फ्रेंड्स, शाम के साढ़े चार बज चुके हैं और ठाकुर जी को मैं मानसिक शयन कराती हूँ। दोपहर में उनके मंदिर की लाइट कम कर देती हूँ। तो सबसे पहले मंदिर की लाइट्स ऑन कर लेंगे और उनको जो है हल्का सा ताली बजा के ठाकुर जी को उठाएंगे कि ठाकुर जी आइए और भोग लगाइए।
तो फ्रेंड्स कहते हैं कि गृहस्थ जीवन में रहते हुए अगर तिनका भर सेवा भी हम करते हैं ना, तो इससे प्रभु रीझ जाते हैं, बहुत प्रसन्न होते हैं ठाकुर जी गृहस्थियों की सेवा से। तो ये लस्सी का भोग मेरा बेटा पी के चला जाएगा, ट्यूशन जाता है वो शाम को। और उसके बाद मैंने चाय पी ली थी। चाय पीने के बाद अब बज चुके हैं शाम के पाँच, पाँच बज के दस मिनट हो रहा है और मैं बाल कंघा करूँगी, क्योंकि फ्रेंड्स संध्या होने के बाद महिलाओं को बालों में कंघा नहीं करना चाहिए। और वैसे भी क्योंकि मैं लगाती हूँ शाम की झाड़ू, और शाम की झाड़ू लगाने से पहले मैं बालों में कंघा करती हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स महिलाओं के संग बड़ी दिक्कत होती है बालों की। और बालों की चाहे कितनी भी केयर क्यों ना कर ली जाए, लेकिन दो चार बाल तो ज़रूर टूटते हैं। और हमारे घर के बुज़ुर्ग लोग कहते हैं कि महिलाओं के बाल इधर उधर घर में नहीं पड़े होने चाहिए। तो फ्रेंड्स खाने में बाल आना अच्छा संकेत नहीं माना जाता है, और दूसरा कहते हैं पूरा ही खाना अशुद्ध हो जाता है। तो इन छोटी-छोटी सी बातों का हम महिलाओं को ज़रूर से ध्यान रखना चाहिए। और जैसे सुबह में हम अच्छे से घर को साफ़ करके तभी भगवान की पूजा करते हैं, ऐसे ही शाम की झाड़ू भी बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि फ्रेंड्स संध्या के समय लक्ष्मी जी का आगमन होता है तो घर एकदम साफ़ सुथरा होना चाहिए। अच्छा, घर के मंदिर के आसपास ना मैं गीले कपड़े से पोछा लगाती हूँ, बहुत ज़्यादा मंदिर के पास में मैं झाड़ू लेके नहीं जाती हूँ। तो फ्रेंड्स किचन में जो चाय पानी के बर्तन थे वो सब धो दिए हैं, और जो सूखे कपड़े थे सुबह के धुले हुए उन सबको तह लगा के अलमारी में रख दिया है। उसके बाद देखिए मैं आ गई हूँ नहा के। और फ्रेंड्स ये मेरा डेली का रूटीन होता है, जो लोग मुझे जानते हैं, मेरे आसपास रहते हैं, उन सभी को पता है। तो फ्रेंड्स आज दोपहर में मैंने क्या काम किया था इसकी एक झलक मैं आपको दिखा दूं। मैंने बनाए थे राधा रानी की पुरानी चूड़ियों से कंगन, और तो फ्रेंड्स और भी बनाए हैं, और अगर आप सीखना चाहते हैं तो कमेंट करना, मैं उसका वीडियो भी डाल दूंगी। तो फ्रेंड्स नहा के आने के बाद तो ऐसा लगता है गर्मी और भी ज़्यादा बढ़ गई है। और ये जो कंगन हमने बनाए हैं ना, ये आप अपने लिए भी अपनी पुरानी चूड़ियों से बना सकते हैं। तो मैं कोशिश करूँगी इसका वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ। अब शाम के छः सवा छः बजे का टाइम हो रहा है और इस समय मैं अपनी किचन में क्या करती हूँ, शाम के खाने की तैयारी कर देती हूँ, जैसे कि सब्ज़ी कट करना, आटा लगा के रखना, ये काम। तो आज मुझे बनाना है कटहल, और कटहल कट करने के लिए आप हमेशा अपने हाथों में ऑयल लगा लें, चाकू पर भी ऑयल लगा लें, इससे कटहल आपके हाथों में चिपकेगा नहीं। तो फ्रेंड्स मेरा डेली का रूटीन यही रहता है जो मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। हाँ वो बात अलग है, घर में कोई आ जाए या हमें ही कहीं बाहर जाना पड़ जाए तो फिर थोड़ा सा खाना बनाने का टाइमिंग आगे पीछे हो जाता है। और राधा रानी के भजन सुने बिना तो मेरा काम हो ही नहीं सकता।
तो फ्रेंड्स, जब भी आप खाना तैयार करें तो आप भजन चला लें या फिर आप भगवान का नाम जाप अपने मुख से करते रहें। प्रसन्न चित्त मुद्रा में रह के आपको भोजन तैयार करना है। आप देखना आपके खाने का स्वाद ना सौ गुना बढ़ जाएगा। तो फ्रेंड्स, मेरे यहाँ हमेशा सात्विक भोजन ही बनता है। पहले हमारे यहाँ प्याज लहसुन खाया जाता था, लेकिन धीरे धीरे ठाकुर जी ने इतनी मेहर की कि हमारे यहाँ प्याज लहसुन का खाना बनना ही बंद हो गया। और सभी को जो मैं खाना तैयार करती हूँ उसका भोग लगता है ठाकुर जी को, और उस प्रसाद को पाने में बड़ा ही आनंद आता है। तो फ्रेंड्स, ठाकुर जी के भोग में हमें शुद्धता पवित्रता का ध्यान रखना चाहिए। पूरी कोशिश मेरी यही रहती है कि जितनी भी मैं सेवा दे रही हूँ ठाकुर जी को, उसमें मुझसे कोई गलती ना हो, और दोनों टाइम मैं स्नान करने के बाद ही भोजन तैयार करती हूँ। उसके बाद देखिए संध्या बाती का समय हो गया है, तो घर की दहलीज पर दिया जलाना, तुलसी जी में दिया जलाना, घर के मंदिर में दिया जलाना, ये सब मेरा नियम रहता है शाम का। और लौंग कपूर से आरती करना। तो मैं आप लोगों को बोलती हूँ ना कि घर में सुबह शाम आप लौंग कपूर ज़रूर जलाया करो। फ्रेंड्स, इसकी एक तो फ्रेगरेंस बहुत ही अच्छी होती है। तो फ्रेंड्स, घर से सारी नेगेटिविटी दूर हो जाती है, घर का वातावरण शुद्ध हो जाता है, जिसकी वजह से हम लोगों का मन भी शांत रहता है। आप गाय के गोबर के जो कंडे होते हैं उन्हें गर्म करके गैस पे उसके ऊपर आप गूगल, लोबान, लौंग, कपूर, तेज़पात के पत्ते ये सब डाल के आप धुनी दे सकते हैं अपने घर में। या फिर देखिए आजकल तो मार्केट में इजीली कप्स बने हुए मिल जाते हैं इन सभी चीज़ों के, तो वो भी आप ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जब भी कोई ख़ास तिथि या त्यौहार होता है उस दिन तो मैं हवन करती हूँ घर में, लेकिन डेली पूजा में मैं लौंग कपूर ज़रूर जलाती हूँ और पूरे घर में इस तरह से घंटी बजा के और लौंग कपूर की धुनी घुमा देती हूँ। धीमी धीमी आवाज़ में राधा रानी के, कान्हा जी के भजन चलते रहते हैं और कोई स्तोत्र चलता रहता है। बहुत अच्छा लगता है इस समय पर। और भूल कर भी इस समय कुछ भी हमें खाना पीना नहीं चाहिए, सोना नहीं चाहिए। तो फ्रेंड्स, अगर आप बहुत ज़्यादा बिज़ी रहते हैं, इतना समय नहीं होता, तो कुछ ना भी कर सकें, कम से कम शाम के समय घर के मंदिर में धूप दीप ज़रूर जला दें, घंटी बजा दें। तो फ्रेंड्स, इस समय पे मैं आधे से पौन घंटा अपने ठाकुर जी के पास ज़रूर बैठती हूँ, कीर्तन करना।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा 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 Hare Hare
तो फ्रेंड्स डेली इस तरह से हमारे यहाँ कीर्तन होता है, भजन चलते हैं। तो फ्रेंड्स इस समय क्योंकि मुझ पर कोई काम की ज़िम्मेदारी नहीं होती, घर में कोई शोर शराबा नहीं हो रहा होता है, तो मैं ठाकुर जी की भक्ति में बहुत ही ज़्यादा लीन हो जाती हूँ। ऐसा लगता है वो मुझे देख रहे हैं, मैं उन्हें देख रही हूँ। आँखों से आँसू बहते रहते हैं और ऐसा लगता है कि अपने घर में नहीं हूँ, कहीं और ही पहुँच गई हूँ। तो फ्रेंड्स आज हमारे घर लाइट चली गई और देखिए तुलसी जी में दहलीज पर दिया जल रहा है। और वैसे जल्दी लाइट जाती नहीं है हमारे यहाँ पे, लेकिन फिर भी देखिए एक केवल दीपक की रोशनी में भगवान कितने सुंदर लग रहे हैं। जगमगा रहा है ना पूरा मंदिर। और देखिए फ़ोटो मूर्तियाँ कितनी सुंदर लग रही हैं। तो फ्रेंड्स सब्जी तो मैंने अंधेरे में ही कैंडल जला ली थी और मोबाइल की टॉर्च जला ली थी, सब्जी बना ली थी और आटा मैंने लगा के रख दिया था पहले ही, तो मैंने रोटियाँ भी बना ली हैं यहाँ पे। तो ठाकुर जी के लिए रोटियाँ मैंने बना ली हैं, बाकी आटा मैं ढक के रख दूँगी क्योंकि अभी इतनी जल्दी कोई और खाना नहीं खाएगा। और फ्रेंड्स ठाकुर जी को भोग लग जाता है ना, उसके बाद टेंशन नहीं रहती, जिसको भी भूख लगे वो अपने समय से खाते पीते रहो। तो लाइट नहीं थी, इसी वजह से मैंने केवल एक सब्जी बनाई कटहल की। और फ्रेंड्स मुझे लोहे की कढ़ाई में बनी हुई सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है, सच में बहुत स्वादिष्ट बनती है। थोड़ा कलर चेंज हो जाता है सब्ज़ी का, लेकिन बहुत अच्छी बनती है। आप में से कौन-कौन बनाता है लोहे की कढ़ाई में सब्ज़ी, मुझे कमेंट ज़रूर करना। तो फ्रेंड्स मैंने सब्ज़ी और रोटी रख दी है, रोटियों पे घी लगा दिया है। अब मीठे में मैं क्या दूँ, आज मेरे यहाँ कोई मिठाई भी नहीं है। और जो अंबानी के यहाँ से जो मिठाई आई थी वो सभी को बांटी हमने, जो भी हमारे जानने वाले हैं। और फिर बाकी हमारे घर में तो मिठाई बचती ही नहीं है, मेरे घर में मीठा बहुत खाया जाता है। तो मैं यहाँ पे मलाई दे रही हूँ ठाकुर जी को चीनी डाल के, क्योंकि दही का भोग दो बार लग चुका है। सुबह के खाने में दही दिया था और शाम को मैंने लस्सी भी पिला दी थी ठाकुर जी को। तो देखिए जो गुड़ चने का भोग लगाया था हमने संध्या पूजा के समय, वो भोग हम हटा लेंगे और तुलसी पत्र डाल के ठाकुर जी को भोग लगाएंगे। और जल मैं हर बार बदलती रहती हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं अभी आठ बीस होने वाला है और मेरा कीर्तन हो गया, ठाकुर जी को भोग लग चुका है। और अब यहाँ पे जो समय होता है ना ये वाला, ये मैं देती हूँ अपने बेटे को, उसकी पढ़ाई का देखना, सारा दिन उन्होंने क्या किया ट्यूशन में, स्कूल में। और आज तो उसका बनना था प्रोजेक्ट, तो उसको मेरी हेल्प चाहिए थी। तो फ्रेंड्स आपने देखा होगा मेरे घर के नीचे बिल्कुल पार्क है और मैं ना पार्क में जाती हूँ ना मैं कहीं फालतू इधर उधर जाती हूँ किसी के घर। लेकिन आप यकीन नहीं मानोगे, हमारी कॉलोनी के जितने भी लोग हैं सभी लोग मुझे बड़ा प्यार करते हैं। तो फ्रेंड्स ऐसा बिल्कुल नहीं है कि मुझे लोगों से बात करना पसंद नहीं है, बस हाँ मैं नेगेटिव लोगों से और नेगेटिव बातों से दूर रहती हूँ। मुझे सीधे और सरल लोग और ख़ास करके ठाकुर जी के भक्त ही पसंद आते हैं।
और ठाकुर जी की इतनी कृपा है कि मेरे घर में एंट्री भी ऐसे ही लोगों की होती है जो पूजा भक्ति से जुड़े हुए हैं, जो ना दूसरों के लिए गलत बोलते हैं, ना सोचते हैं। तो फ्रेंड्स, रात को जब हस्बैंड ऑफिस से आते हैं तभी हमारे घर दूध आता है, तो दूध गर्म कर दिया है। एक तरफ कटोरे में दूध ठंडा होने रख दिया है दही जमाने के लिए, दूसरी तरफ ठाकुर जी के लिए गिलास में दूध कर दिया है, ठंडा होने रख दिया है। और सिंक देखिए पूरा साफ़ है, एक एक बर्तन मैं किचन का अच्छे से रात में साफ़ करके सोती हूँ। तो फ्रेंड्स, जितनी देर में दूध ठंडा होगा उतनी देर में हम ठाकुर जी के शयन की तैयारी कर लेते हैं। और देखिए मंदिर के जो सबसे नीचे वाली ड्रॉर है ना, उसमें मैं रखती हूँ ठाकुर जी के बिस्तर। तो फ्रेंड्स, मंदिर के बगल में आप देख पा रहे होंगे जो मल्टी कलर का स्टोरेज है, उसमें मैं रखती हूँ ठाकुर जी की ज्वेलरी। और रेड कलर की जो अलमारी आपने देखी होगी ना, वो होती है ठाकुर जी के वस्त्र रखने की। और जितने भी उनकी वूलन ड्रेस हैं गरम जो सर्दियों वाली, वो मैंने बैग में भर के और मैंने बेड में डाल दी हैं। तो फ्रेंड्स, क्योंकि ठाकुर जी के पास वस्त्र बहुत ज़्यादा हो गए हैं तो रेड वाली अलमारी भी छोटी पड़ गई है, इसलिए मैंने बड़े-बड़े कार्टून बॉक्स बना रखे हैं कवर चढ़ा के, उसके अंदर मैं ठाकुर जी के वस्त्र रखती हूँ। तो देखिए हमने ठाकुर जी के बिस्तर पे इत्र लगा दिया है। और फ्रेंड्स, कभी-कभी देखिए फूल होते हैं तो गुलाब की पंखुड़ी मैं बिखेर देती हूँ, जिससे भीनी भीनी सी खुशबू आती रहे। ठाकुर जी को दूध पिलाने के बाद सुला देंगे। जितने भी पूजा के बर्तन हैं वो मैं रात में ही धो के रख दूँगी। तो फ्रेंड्स, सुबह से शाम तक का यही रूटीन रहता है मेरा। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करना, कमेंट करना, शेयर कर देना। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कर लेना। राधे राधे।